यूपी दिलियन स्यार सहीत दीश के अंडिराजु से लोग उत्राखंट के परिटन इस्थलू पर पहुँच रही हैं रिशिकेश हरीद्वार मसूरी ननिताल परिटन इस्थल भी पूरी तरह से पैक हैं एक तरफ जहां परिटन इस्थलू में परिटकों की आमद बढ़ रही है तो वहीं उनकी लापरवाही से कई हाथ से भी हो रही है परिटक रिशिकेश यहम हरीद्वार में गंगारदी में नहाते वक्त एक बड़ी लापरवाही बरत रही है इसका इंजाम उनको भुगतना भी पड़ रहा है जी हाँ फिर इशिकेश लक्षिमर जूला शेत्र में गंगा में नहाते हुई नौईडा के आठ परेटक एक साथ वह गई जी हाँ इसमें से एक युवक और एक युवती गंगा की दीच पहाओ में गायब हो गई जबकि बागी को बमुश्किल बहान निकाला गया दरसल हुआ कुछ ऐसा थाना लक्षिमर जूला के परभारी दिरिक्षक रविसेनी ने बताया नौईडा से आठ लोगों का ग्रूप जिसमें चाहत, अंकुरानन, शेया, नमन, अनुपरिया, साक्षी और नेहा और सुनील थे ये लोग दो दिन पहले ही रिशिकेश पहुँची, इस बीच ये ग्रूप रिशिकेश के स्वरगाश्रम शेत्र में पहुचा, यहां सभी लोग मस्तराम घाज पर गंगा नदी में नहाने उतर गए, नहाते समय गंगा में गहराई का अंदाजा नहीं होने से वो डूबने लगे और देखते ही देखते ही तेज लहरू की बीच एक युवती समीद दो परिटक गायब हो गए, परिटको को डूबते देख राफ्टिंग गायट उनको बचाने के लिए गंगा में कूद गए, राफ्टिंग गायट ने दो परिटको को बचा भी लिया और चार गायट प्रदीब नेगी और अरजुन राणा देवूद बन कर आए, गायट प्रदीब ने बताया कि वह और अरजुन ब्रहभपुरी से राफ्ट में परिटको को लेकर आ रहे थे, इस दोरान मस्तराम घाड पर कुछ परिटको को डूबता हुआ देखा, जिस पर वह और युवती समेट अन्य लोगों को अपनी राफ्ट में गंगा किनारे तक लाई, प्रदीब ने बताया कि युवती की स्तिती बेहत गंभीर है, जिससे अरजुन की मदद से CPR दी गई, लेकिन दो लोग गायब हैं, वही प्रदीब और अरजुन शीपुरी शेत्र में अभी त कि टीम लगातार गंगा में सौर्च ऑफिशन चला रही है, लेकिन उनका कुछ पता नहीं चल सका, आपको बता दी, ये कोई पहला हाथसा नहीं है, जब ऐसा हुआ है, लगातार जब से परेटक सीजन शुरू हुआ है, रिशिकेश और हरी द्वार में लोग जाने गवाते जा रहे हैं, सैलानी, रिशिकेश आकर जादा एक्साइटिट हो रही है, इसी कारण बिना गंगा की कहराई या बहाव की जानकारे लिए ही कहीं पर भी कूछ जाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें अपनी जान देकर कीमत चुकानी पड़ रही है, तो ध्यान दे, गंगा में नहाने के लिए वही पर उत्रें जहां पर रैलिंग लगी हो, या लोगों से पता कर लें कि कहां पर नहाना चाहिए, एक छोटी सी लापरवाही एक बड़े हाथ से को दावत दे सकती है